हरियाणा के डिप्टी स्पीकर रणवीर सिंह गंगवा की गाड़ी तोड़ने के मामले में आज हरियाणा पुलिस और सरकार की ओर से बड़ी कार्रवाई की गई है। सिरसा के DSP संजय कुमार को इस मामले में सस्पेंड कर दिया गया है। इसके अलावा उनके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई भी की गई है। DSP के सस्पेंड की खबर की पुष्टि करते हुए सिरसा के एसपी डॉक्टर अर्पित जैन ने कहा कि सरकार ने इस मामले की जांच करवाई थी। इसके बाद DSP संजय कुमार के खिलाफ कार्रवाई की गई है। आपको बता दें कि 11 जुलाई 2021 को हरियाणा के डिप्टी स्पीकर रणवीर सिंह गंगवा सिरसा की चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय में किसी कार्यक्रम में शामिल होने आए थे। कार्यक्रम खत्म होने के बाद जैसे ही रणवीर सिंह गंगवा सिरसा की चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी से बाहर निकल रहे थे तो उनकी गाड़ी का किसानों ने घेराव कर लिया और उनकी गाड़ी पर पथराव भी किया गया, जिससे रणवीर सिंह गंगवा की गाड़ी के शीशे टूट गए। इस घटना के बाद से सिरसा में तनावपूर्वक माहौल हो गया था। इस मामले में काफी संख्या में किसानों पर भी मामले दर्ज किए गए थे। फिलहाल इस मामले में अब पुलिस ने अब किसानों पर दर्ज किए गए मामलों को रद्द करने की कवायद भी शुरू कर दी है।
से इंक्वायरी चल रही थी जब ये इंसिडेंस हुआ था तो उसमें सरकार ने जो भी निर्णय लिया है अभी तो अनुशासनात्मक कार्रवाई हुई है उसमें और अभी तो यही है उसमें जो भी कहने को।
तो किन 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 के खिलाफ कार्रवाई हुई है सर?
अभी DSP संजय जी को उसमें सस्पेंड किया गया और बाकी आगे जो भी इंक्वायरी चलेगी उसमें जो भी सामने आता है तो वही होगा।
इंक्वायरी कौन कर रहा है सर?
ये एक ऊपर से रिपोर्ट गई थी उस इंसिडेंस को लेके तो अभी मेरे पास नहीं आया, मेरे पास सिर्फ सस्पेंशन का ऑर्डर आया है तो वो और अभी कोई भी इंफॉर्मेशन आई नहीं है इसमें।